Hey guys, welcome back to my channel. दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हम हमारे FL Studio Mobile में ग्रोस बीट को हम कैसे लगा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें वीडियो को। तो दोस्तों हमने यहाँ पर FL Studio Mobile open करने के बाद दोस्तों एक सैंपल को ऐड कर लिया है और सैंपल को ऐड करने के बाद आपको देखिए मैं सुना दे रहा हूँ। सॉरी दोस्तों आवाज़ नहीं आएगी क्योंकि कॉपीराइट आ सकता है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर एरो का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इधर सैंपल राइट साइड में देखना, ऊपर जो FL Studio Mobile का लोगो है जस्ट उसके पास में नीचे यहाँ पर एक एरो का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इस एरो के ऑप्शन पर हम एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको आगे की मैं प्रक्रिया बताऊंगा, इसीलिए दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना। तो आपको यहाँ पर प्लस के नीचे दोस्तों मास्टर का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करेंगे और क्रिएट एफएक्स चैनल पर हम एक बार क्लिक कर देंगे और हमारा एक न्यू चैनल क्रिएट हो जाएगा। क्लिप के ऑप्शन पर और उसको एडिट करेंगे। एडिट करने के बाद हम आपको दिखा देते हैं जूम करके। दोस्तों यहाँ पर शून्य पर हम एक डॉट बनाएंगे और यहाँ से डॉट बनाकर आपको सेवेंटी हंड्रेड के बीच में एक लाइन दिखाई दे रही होगी वाइट कलर की, वहाँ तक इसको हम उठा देंगे दोस्तों। तो सेकंड वाले बॉक्स पर हम क्लिक करके एक डॉट कर लेंगे और उसको वहाँ से वाइट लाइन से कह करें और बिल्कुल जीरो तक नीचे गिरा देंगे। उसके बाद दोस्तों देखिए इसको हम जल्दी से करके आपको मैं दिखा देता हूँ। ऐसे कुछ इस प्रकार से क्रिएट कर लेना है। तो दोस्तों हमारी ग्रोस बीट एकदम बिल्कुल तैयार हो गई है दोस्तों, ठीक है। इसके बाद जस्ट आपको दो नंबर तक ही क्लिक करना है और इसको यहाँ से स्क्रॉल करके जितना हमारा सैंपल है उतना हम इसको बड़ा कर लेंगे दोस्तों। उसके बाद देखिए दोस्तों मैं आपको सुनाई तो नहीं देगा, लेकिन देखिएगा आप अपने FL Studio Mobile में ही एक बार कर कर ज़रूर देखना। और दोस्तों ये बिल्कुल एकदम पीसी की तरह ग्रोस बीट हम इसमें बना सकते हैं कोई भी सैंपल में। अगर दोस्तों आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो FL Studio Mobile कोई भी आपको प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में आपका क्वेश्चन ज़रूर डालें, हम उसका आंसर ज़रूर देंगे। Thank you दोस्तों।